I am Gurvinder Kaur, faculty at Abhimanyu IAS. A very warm welcome all of you in this session. और स्टूडेंट आज हम यहाँ पे पंजाब पीसीएस एग्जामिनेशन के लिए Study Plan पे बात करेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स की क्वेरी रहती है कि मैम Study Plan क्या होना चाहिए, you know किस तरीके से हम अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखें, ठीक है, कौन सा सब्जेक्ट कितना टाइम, ठीक है, टाइम की यहाँ पे मेन हम बात करेंगे स्टूडेंट। तो Study Plan के बारे में हम डिस्कस करते हैं स्टूडेंट कि स्टडी का, स्टडी से रिलेटेड जो आप पढ़ते, जितना भी आपका एग्जाम का सिलेबस है उसको लेकर आपकी प्लानिंग कैसी होनी चाहिए। तो सी हेयर स्टूडेंट, नोटिफिकेशन कभी भी आउट हो सकती है for the punjab civil services, right. तो अभी हम बात करते हैं यहाँ पे हमारे Study Plan के बारे में कि 2024 में होने वाला पंजाब पीसीएस का हमारा Study Plan कैसा होना चाहिए, किस तरीके से आप अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू करोगे। तो स्टूडेंट यहाँ पे हम प्लेन पेज लेते हैं और उस पर हम समझते हैं हमारा Study Plan. तो see here student, please listen me carefully, right. 10 minutes के लिए आप सुन लीजिए, बहुत सारे आपके डाउट्स जो है वो क्लियर हो जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। First of all let me tell you one thing कि हर एक सब्जेक्ट, चाहे फिर वो आपका पॉलिटी है, सेकंड आपका ज्योग्राफी है, जैसे ज्योग्राफी है, थर्ड आपका साइंस है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, ठीक है, राइट। तो सब्जेक्ट्स देखिए स्टूडेंट यहाँ पे, जैसे polity, science and technology, geography, next है हमारा wait geography, and fourth one is our जैसे इकोनॉमी, इकोनॉमी, ठीक है। फिर हमारा क्या है, हमारा मेन सब्जेक्ट हमारा हिस्ट्री, ठीक है। और कौन सा रह गया हमारा सब्जेक्ट, रह गया हमारा polity, science, geography, economy, history and seventh our political theories and international relations.
राइट। ठीक है, अच्छा एक हमारा और सब्जेक्ट रह गया, दैट इज अवर, यहीं पे लिख लेते हैं हम ज्योग्राफी के साथ ही, दैट इज अवर एनवायरनमेंट। ठीक है जी, ओके। तो ये सारे सब्जेक्ट्स, अगर आप इन सब्जेक्ट्स को ऐसे रेंडमली प्रिपेयर करना शुरू करोगे तो फिर वो गलत है, वो क्या हो जाते हैं, गलत है, वो फिर रेंडमली नहीं तैयार करना चाहिए। एक आपका होलिस्टिक वे होना चाहिए स्टूडेंट हर एक सब्जेक्ट को लेकर, ठीक है, कि उसको किस तरीके से लेके जाना है। फॉर इंस्टेंस अगर मैं बात करूं पॉलिटी की, अब अगर पॉलिटी की अगर हम बात करें स्टूडेंट, तो अकॉर्डिंग टू माई एडवाइस आपकी जो पॉलिटी होनी चाहिए वो आपकी थर्टी टू थर्टी फाइव डेज में आपकी पॉलिटी जो है वो ओवर हो जानी चाहिए। अगर इससे ज़्यादा आप एक पॉलिटी सब्जेक्ट करने में ही आप, अगर आप निकाल रहे हो, मैंने मैक्सिमम बोल रहा है स्टूडेंट, मैक्सिमम टाइम, अगर आप इससे ज़्यादा टाइम ले रहे हो इट मीन्स कि कहीं ना कहीं फिर तो गड़बड़ है, फिर तो आप टाइम पास कर रहे हो कुल मिला के, ठीक है। अच्छा, फिर आगे जैसे आपकी ज्योग्राफी, इसको भी आप ओवरऑल ट्वेंटी फाइव डेज में, थर्टी डेज में आप इसको ओवर कर सकते हो आराम से, ठीक है, आराम से इसको आप कवर कर सकते हो। फिर इकोनॉमी है, ये भी आपकी थर्टी डेज में ओवर हो सकती है। फिर आपकी हिस्ट्री है, ये भी आपकी थर्टी डेज में ओवर कर सकते हो आप इसको, ठीक है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इसको आप ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव डेज में आप इसको कर ले जाओगे। फिर आपकी political theory and international relations, ये आप टेन टू फिफ्टीन डेज में कवर कर सकते हैं। इन्वायरमेंट है, ये भी आप टेन टू फिफ्टीन डेज में कवर कर सकते हैं, ठीक है, ओके, राइट। तो स्टूडेंट इस तरीके से स्टूडेंट आप अपना एक स्टडी प्लान बना के चलिए यहाँ पे, ठीक है। बहुत ज़्यादा एक सब्जेक्ट को टाइम डिवोट नहीं करना होता, ठीक है। ऐसा नहीं है कि पॉलिटी जो है वो आपने पढ़ी टू मंथ, ठीक है, थ्री मंथ आपने पॉलिटी पढ़ ली, ठीक है, फिर आप बात जब आपकी साइंस पे आई, ठीक है, बिना कॉन्सेप्ट्स की क्लैरिटी के उसको आपने ट्वेंटी टेन डेज में बस ऊपर ऊपर से पढ़ के ख़त्म कर दी, नहीं, ये फिर आपका स्टडी प्लान गलत है स्टूडेंट। ऐसा बहुत बच्चे करते, कई बच्चे क्या करते, कंटिन्यू एक ही सब्जेक्ट को पढ़ते जाते, ठीक है, राइट। तो आपका जो स्टडी प्लान होना चाहिए स्टूडेंट वो बहुत ही होलिस्टिक होना चाहिए, एक टारगेट बेस पे होना चाहिए कि हाँ जी मुझे इतने दिन में इतना जो सब्जेक्ट वाइज कवरेज है वो मुझे कर देनी है। अगर मैं हिस्ट्री पढ़ रहा हूँ तो इससे मैक्सिमम डेज आप नहीं ले सकते। अच्छा, जो मैंने आपको डेज बताए हो सकता है ऊपर नीचे आपके हिसाब से हो जाए। फॉर एग्जाम्पल हो सकता है कि आप जो है वो इकोनॉमी जो है उसके लिए आप जो है थर्टी टू फोर्टी डेज ले जाओ, ठीक है, आपने ले ली, इसके अंदर आपने थोड़ा एमसीक्यू भी प्रैक्टिस किया, सब कुछ किया, ठीक है, बट इससे ज़्यादा डेज नहीं होने चाहिए। इसका मतलब क्या है कि स्टूडेंट आपके पास जो है वो पूरी पूरी अपनी एक डेट शीट होनी चाहिए, डेट शीट होनी चाहिए, ठीक है, कि हाँ जी मुझे पर सब्जेक्ट, पर सब्जेक्ट मुझे कितना टाइम जो है वो मुझे डिवोट करना है।
ठीक है, पर सब्जेक्ट मुझे कितना डिवोट करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप कोई सब्जेक्ट थर्टी डेज में अगर आप कवर कर रहे हो तो उस बिहाफ पे आपको पर नंबर ऑफ आवर आपको डिसाइड करने पड़ेंगे। नंबर ऑफ आवर कि किसी चीज को थर्टी डेज में पूरा करने के लिए स्टूडेंट तो आपको कितने नंबर ऑफ आवर चाहिए। सिक्स आवर चाहिए, फोर आवर चाहिए, ठीक है, फाइव आवर चाहिए, सिक्स आवर चाहिए, कितने चाहिए ये अब आप डिसाइड कीजिए, ठीक है, और आप उसको एक टारगेटेड वे में आप उसको पूरा कीजिए स्टूडेंट। यही होता है आपका Study Plan. Study Plan वो नहीं होता स्टूडेंट जो आपको बचपन में सिखाया जाता है। ये वाला Study Plan नहीं होता कि मॉर्निंग में, मॉर्निंग में उठ के जी पहले मैं ये काम करूँगा, फिर मैं इतना आवर जो मैं पढ़ूँगा, फिर इतने आवर मुझे खेलना है, मुझे ये करना है, एक्टिविटीज़ नोट डाउन करो। This is totally bullshit. ये फिर वो मैच्योर वाली बात नहीं है, ठीक है। अपने टारगेट पे फोकस करना, इंस्टेड ऑफ this आपको क्या करना है स्टूडेंट, अपने टारगेट पे फोकस करना है। टारगेट वाइज आप स्टडी कीजिए, टारगेट वाइज पर सब्जेक्ट आप कितना टाइम डिवोट कर रहे हैं, पर सब्जेक्ट आपका कितना टाइम जा रहा है, that is the main game here, ठीक है। पर सब्जेक्ट आपका how much time you devote, how much time you devote, ये इसका आप स्क्रीन शॉट ले लीजिए student, how much time we devoted, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए स्टूडेंट कि आप कितना टाइम डिवोट करते जा रहे हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि पूरा साल जो है वो आप दो तीन सब्जेक्ट लेके बैठ गए, चार लेके बैठ गए और फिर आप करते जा रहे, ठीक है। तो टारगेट बेस पर सब्जेक्ट आपकी प्लानिंग होनी चाहिए, ठीक है। यही होता है आपका Study Plan कि अगर आपके पास सेवन सब्जेक्ट हैं, एट सब्जेक्ट हैं, प्लस आप मेंस के सब्जेक्ट भी कर रहे हैं स्टूडेंट, CSAT भी कर रहे हैं, तो आप कितने टाइम में कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं CSAT की बात करूं, अगर CSAT के लिए स्टूडेंट आप पूरा साल CSAT कर रहे हो, पूरा साल अगर आप CSAT कर रहे हो तो फिर आप गड़बड़ है, फिर कहीं ना कहीं गड़बड़ है। सिर्फ CSAT जो है वो थ्री टू फोर मंथ में आपका बहुत अच्छे से रेडी हो सकता है अगर आप बहुत अच्छा टाइम डिवोट करते हो। रोज अगर आप टू टू थ्री आवर भी अगर डिवोट करते हो ना स्टूडेंट CSAT के लिए, that is more than enough, and आप थ्री टू फोर मंथ में आप अपना CSAT बहुत अच्छे से रेडी कर सकते हैं। मतलब मैं आपको एक बहुत ही खुला टाइम दे रही हूँ कि अभी नोटिफिकेशन आउट नहीं हुई है, जब आउट हो जाएगी फिर तो Study Plan बहुत ही डिफरेंट होगा और बहुत ही हेक्टिक होगा। फिर मैं आपसे पॉलिटी के लिए कभी नहीं बोलूंगी कि आप थर्टी डेज में पॉलिटी कीजिए, क्योंकि कितना टाइम है नहीं नोटिफिकेशन के बाद। थर्टी डेज एक सब्जेक्ट को लेने लग गई तो मान लीजिए नोटिफिकेशन के तीन महीने बाद पेपर है, फिर तो आप तीन ही सब्जेक्ट कर ले जाओगे।
पॉलिटी, इकोनॉमी और साइंस, तीन ही करोगे, पर बाकी तो फिर आपके राम जी करवाएंगे, है ना, राम जी के भरोसे है सब कुछ। तो तब आपका टाइम जो है वो थर्टी से कम होगा, फिर तो फिफ्टीन पे आ जाता है, फिफ्टीन ट्वेंटी बस इतना ही आता है। पहली बात तो फिफ्टीन तो मैंने ज़्यादा बोल दी, राइट, यस और no? So this is the study plan for your PCS examination. If you want to target your Punjab PCS in your twenty twenty, twenty twenty-four, then please follow this study, uh, plan. ठीक है, हर सब्जेक्ट को एक टारगेट बेस पे लेके जाना है और उसको एक मिनिमम टाइम में कवर करने की उसको ट्राई करनी है। और अपना एक टारगेट होना चाहिए, फिक्स होना चाहिए कि हाँ जी मुझे सिक्स मंथ में मुझे अपना पूरा सिलेबस कवर करना है, मुझे सेवन मंथ में, आने वाले सेवन्थ मंथ में मुझे अपना प्रीलिम्स का, मेंस का सारा सिलेबस कवर करना है और उसकी प्रैक्टिस, रिवीजन सब कुछ करनी है। सिर्फ पढ़ते नहीं जाना, टेस्ट भी लगाने। ठीक है, क्लियर हो ये बात आपको, यस और no? So this is the study plan for your twenty twenty four. तो इसी के साथ स्टूडेंट मैं ये सेशन यहाँ पे ओवर कर रही हूँ एंड आई होप कि आपको ये सेशन बहुत ही यूजफुल रहेगा for your study plan for punjab civil services 2024। ठीक है जी, तो इस सेशन को हम यहीं ओवर करते हैं एंड इसी के साथ स्टूडेंट हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है for the punjab civil services, तो आप ज्वाइन कीजिए स्टूडेंट, लिंक आपको इसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you, have a nice day.